दोस्तों, आज की इस नई स्टोरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। स्टोरी बहुत ही अच्छी लगने वाली है आप लोगों को। प्लीज़ स्टोरी को पूरा अंत तक ज़रूर सुनिएगा। चलिए अब देर न करते हुए स्टोरी को शुरू करती हूँ।
रोज़ की तरह आज भी वो कैंटेरिया के बाहर अपनी स्कूटी पे बैठी हुई थी। उसकी नज़र सामने आते जाते लोगों पर ही थी। उसने ब्लू कलर की कुर्ती, ब्लैक जीन्स, गले में एक स्टोल पहना हुआ था। गेहुआ सा रंग, कानों में छोटे छोटे झुमके, लंबे बाल जिनको उसने पोनीटेल में बांधा हुआ था, मोतियों जैसे दांत जो उसकी सुंदरता को और बढ़ा रहे थे। तभी उसके साथ बैठी उसकी दोस्त कहती है, ओफो, तू पागल है क्या निवी? रोज़ यहाँ आ जाती है, वो तो तुझे थोड़ा सा भी भाव नहीं देता, तो तू क्यों उसके पीछे पड़ी है? अरे आधा कॉलेज तेरे लिए पागल है, तू क्यों यहाँ आकर अपना टाइम वेस्ट करती है? निवी यानी कि निवेदिता मुस्कुरा कर कहती है, तू भी ना रोज़ ही एक बात बोल कर थकती नहीं है क्या दिशा? दिशा सर पर हाथ रखते हुए कहती है, तू भी रोज़ एक ही जैसे काम करती है, तू नहीं थकती है? समझ में नहीं आता क्या करूँ मैं तेरा। निवी हंसते हुए कहती है, कुछ नहीं, तू बस चुपचाप सामने देख, उनके आने का टाइम हो गया है। दिशा कहती है, वो देख आ रहा है तेरा हीरो। निवी सामने देखती है तो देखती ही रह जाती है। सामने से एक छः फीट का लड़का आ रहा था जिसने आर्मी की यूनिफॉर्म पहन रखी थी। सर पर कैप, काली गहरी आंखें जो बेहद सख्त थी। सीने के पास एक बैज था जिस पर वर्ध जिस पर वरधान प्रताप सिंह लिखा हुआ था। हाथ की छोटी उंगली में एक अंगूठी पहनी हुई थी। वो अपने साथी से कुछ बात करता हुआ आ रहा था। तभी उसका साथी कहता है, वरधान सर सामने देखिए, आपको चाहने वाली रोज की तरह आपके इंतज़ार में खड़ी है। वरधान सामने देखता है तो उसकी सख्त आंखों में और शक्ति आ जाती है। वो अपने साथी को कहता है, मिस्टर लक्ष्य, अगर आपके ये फालतू के डिस्कशन हो गए हों तो क्या हम काम की क्या हम काम की बातें डिस्कस करें? लक्ष्य कहता है, देख वरधान, यहाँ तो मेरा सीनियर है, मैं एग्री करता हूँ, पर उसके अलावा तो मेरा बहुत अच्छा दोस्त भी है यार। ये लड़की सच में बहुत अच्छी है। तो एक बार वो वो आगे कहता उससे पहले ही वरधान कहता है, साटा लक्ष्य, तुझे पता है ना मुझे ये सब पसंद नहीं है, और अगर तुझे यही सब बातें करनी है तो तू प्लीज़ मुझसे बात ही मत किया कर। लक्ष्य मन में कहता है, पता नहीं कैसा लड़का है ये। फिर वो दोनों बाहर जाने लगते हैं। तभी निवी जल्दी से वरधान के सामने जाकर कहती है, गुड मॉर्निंग हीरो।
वरदान उसे इग्नोर करते हुए आगे बढ़ने लगता है। तभी निधि आके आकर अपने हाथों में लाया हुआ एक पिंक रोज देकर कहती है, ये आपके लिए। वरदान उसके हाथ से वो रोज लेकर फेंक देता है और कहता है, तुझे समझ नहीं आया है क्या कि मैं तुमसे कोई प्यार नहीं करता हूँ? क्यों रोज़ यहाँ आ जाती हो तुम? ज़रा सा भी अंदाज़ा है तुम्हें कितना अजीब लगता है ये सब। निवी मुस्कुराकर कहती है, अजीब क्या है इसमें? क्या कभी प्यार नहीं करोगे? ज़िंदगी के हर पड़ाव में आगे बढ़ने का टाइम होता है। जैसा तुमने अच्छा भविष्य बना लिया है बेटे, तुम अच्छे ही होगे तो फिर प्यार और शादी भी तो एक पड़ाव है ना। उसमें अगर एक अच्छा जीवन साथी हो तो वो भी बेहद खुशनुमा सा लगता है। और रही प्यार की बात, तो वो भी तुम्हें हो ही जाएगा मेरे हीरो। अब मैं चलती हूँ, तुम्हें देख लिया, अब दिन अच्छा जाएगा, कल मिलते हैं। फिर वो उसके साथ खड़े लक्ष्य से कहती है, ध्यान रखिएगा इनका। और वो दिशा के साथ अपनी स्कूटी पे बैठ कर चली जाती है। वहीं वरदान जलती हुई आंखों से कहता है, प्यार एक खलिस है, सिर्फ खलिस। और वो भी वहाँ से अपनी बुलेट स्टार्ट करके चला जाता है। निवी यानी कि हमारी निवेदिता बीबीए की पढ़ाई कर रही है देहरादून के लक्ष्मीकांत कॉलेज से। वैसे तो वो कश्मीर से है। उसके परिवार में केवल उसके चाचा जी हैं। एक सड़क हादसे में उनका पूरा परिवार ख़त्म हो गया था, इसीलिए उसके चाचा जी ने उसे बिल्कुल अपने बच्चे की तरह पाल पोस कर बड़ा किया। वो क्लास में हमेशा से टॉपर रही है। कभी कोई बॉयफ्रेंड या रिलेशनशिप नहीं रहा, क्योंकि वो अपनी पढ़ाई में ही मस्त मौला सी थी। पर जब उसने पहली बार वरदान प्रताप सिंह को देखा, तब से ही वो उसकी तरफ आकर्षित सा महसूस करने लगी और ये आकर्षण कब प्यार में बदल गया उसे पता ही नहीं चला। वरदान ने उसकी वरदान से उसकी मुलाकात अपने कॉलेज के कल्चरल इवेंट के दौरान हुई थी, जब कॉलेज की तरफ से पूरे कैंट एरिया के जवानों को एग्जीबिशन को देखने के लिए बुलाया गया था। तब उसने वरदान को देखा था। बिल्कुल सख्त चेहरा, कोई हंसी नहीं, कोई भाव नहीं। उसे वो दिन आज भी याद था कि जब वो एग्जीबिशन से निकल कर घर जा रही थी, तब रास्ते में उसकी गाड़ी ख़राब हो गई थी। वो वहीं गाड़ी खड़ी करके खड़ी हो जाती है और आसपास मैकेनिक के लिए पूछने लगती है, पर उस दिन आसपास वहाँ कोई मैकेनिकल नहीं सॉरी मैकेनिक नहीं मिला। तभी वरदान अपनी जीप के साथ वहीं से गुजर रहा था। उसके साथी की नज़र जब निवी पे गई तो उसने गाड़ी रोककर उसकी मदद करने को कहा। निवी जब वरदान को देखती है तो वो कहती है, अरे आप तो आज कॉलेज में आए थे ना। वरदान बस हम कहता है और फिर पूछता है, बीच रास्ते में क्या कर रही हैं आप? निवी अपनी गाड़ी की तरफ इशारा करके कहती है, इसने मुझे धोखा दे दिया, वो भी बीच रास्ते में। अब कोई मैकेनिक भी नहीं मिल रहा। वरदान कुछ नहीं कहता और उसकी स्कूटी को देखने लगता है। कुछ ही देर में वो उसकी स्कूटी वो उसकी स्कूटी स्टार्ट करके कहता है, हो गया, अब जाइए। और वो अपनी जीप में बैठ कर जाने लगती, लगता है। निवी उसे जाता देख कर कहती है, thank you so much sir. Vardhan कुछ नहीं कहता और वो अपनी जीप में बैठ कर चला जाता है। निवी कहती है हम्म, अकड़ू। और वो भी अपने हॉस्टल के लिए निकल जाती है। इसी तरह कुछ दिन निकल जाते हैं। निवी की मुलाकात भले ही वरदान से ना हुई हो, पर उसके दिमाग पर वही छाया रहने लगा था। वो खुद ही हैरान थी कि एक लड़का जिससे वो कुछ दिन पहले ही मिली थी, जिसे वो ठीक तरह से जानती तक नहीं है, उसके ख्यालों में वो कैसे रह सकती है। एक दिन जब वो लोग कॉलेज के ग्रुप के साथ कैंट एरिया गए थे, तब उसने सुना था कि वरदान एक वरदान एक बहुत होनहार कैप्टन है। उसने आज तक जितने भी मिशंस को कमांड किया वो सब सफल हुए। बचपन से ही वो आर्मी वालों के बारे में सुनती आई थी कि वो लोग बहुत ब्रेव होते हैं, उनका काम बहुत रिस्की होता है। वो उन्हें बेहद पसंद करती थी, पर वरदान की शख्सियत को देखने के बाद वो उसकी तरफ एक आकर्षण सा महसूस करने लगी थी। धीरे धीरे ये आकर्षण कब प्यार में बदल कर कब प्यार में बदल गया उसे पता भी नहीं चला। जब उसे एहसास हुआ कि वो वरदान से प्यार करने लगी है तो उसने उसे प्रपोज़ कर दिया, पर वरदान ने उसे सीधे शब्दों में मना कर दिया था। पर निवी तो निवी थी। उसने सोचा उसने सोच लिया था कि वो अपने प्यार को खुद से ऐसे ही दूर जाने नहीं देगी। उस दिन से रोज़ सुबह वो कॉलेज जाने से पहले कैंट एरिया जाने लगी और वरदान के लिए एक फूल लेकर जाने लगी, पर वरदान रोज़ उसे मना कर देता। यही सब बातें याद करते वो कॉलेज पहुंच जाती है। वहीं वरदान अपने एरिया में ड्यूटी पर था। वो कुछ आने वाले मिशंस की तैयारी में जुटा हुआ था। तभी उसे एकदम से निवी का ध्यान आ जाता है। वो अपना सर झटक कर कहता है, नहीं, मुझे किसी के ख्याल नहीं चाहिए, मेरे लिए कोई मायने नहीं देता है। मेरा सब कुछ अब देश के नाम हो गया है। वरदान के परिवार में कोई नहीं था जिसे वो अपना कह सके। वो मेरठ का था। बहुत कम उम्र में उसके माता पिता अलग हो गए थे। दोनों में से कोई उसे अपने साथ नहीं रखना चाहता था, इसीलिए वरदान ने भी कभी कोई रिश्ता उन लोगों के साथ बनाने की कोशिश नहीं की। वो पढ़ाई में अच्छा था और साथ ही वो एनसीसी कैंप में जाता रहता था। धीरे धीरे उसने आर्मी के बारे में सोचना शुरू कर दिया। फिर वो उसकी तैयारी में लग गया और सिलेक्शन होते ही उसने मेरठ छोड़ दिया। उसके बाद उसने खुद को देश के लिए समर्पित कर दिया।
लेकिन निवी जब से उसकी ज़िंदगी में आई थी, उसकी ज़िंदगी में उथल पुथल सी मच गई थी। वो उससे जितना दूर करने की कोशिश करता, वो उतना उसके पास आना चाहती थी। वो ये सब सोच कर कहता है, अभी कुछ दिनों का प्यार का बुखार है, इत्र की तरह है ये प्यार। जब तक लगाओ तब तक खुशबू का एहसास है, जैसे ही खुशबू का एहसास ख़त्म हो गया ये इत्र उतर जाता है। फिर वो उठकर कहता है, कॉलेज की लड़की है, थोड़े दिन बाद कोई मुझसे भी अच्छा मिल जाएगा तो अपने आप मेरा पीछा छोड़ देगी। फिर वो वापस अपनी चेयर पे बैठकर काम करने लगता है। निबी कॉलेज पहुंचकर अपने प्रोजेक्ट की तैयारी करने लगती है। तभी उसका क्लासमेट ऋतिक आकर कहता है, कैसी हो निबी? निबी मुस्कुराकर कहती है, ठीक हूँ, तुम बताओ तुम्हारी जॉब तुम्हारी जॉब की कोई बात फिक्स हुई? ऋतिक कहता है, हाँ हो तो गई है, दो तीन दिन में ज्वाइनिंग है। फिर वो मन में कहता है, एक बार मैं अच्छे से अपने पैरों पे खड़ा हो जाऊं फिर तुम्हें प्रपोज़ कर दूंगा, उसके बाद हम शादी कर लेंगे। पर उसे ये नहीं पता था कि निवी किसी को पसंद करती है। वो इसी बात की आस में था कि निवी भी उसे हाँ कर देगी, क्योंकि उसका कोई रिलेशन या कोई बॉयफ्रेंड नहीं था। निवी कुछ कहती उससे पहले ही उसका फ़ोन बजने लगता है। वो देखती है कि कॉल अरविंद जी, निवी के चाचा जी का था। वो उठा कर कहती है, हेलो चाचू, कैसे हैं आप? अरविंद जी बेहद संजीदगी से कहते हैं, हम ठीक है बेटा, तुम कैसी हो? निवी कहती है, मैं ठीक हूँ चाचू, और वहाँ सब ठीक है ना? अरविंद जी कहते हैं, सब ठीक है, बस तुम्हारी याद आ रही थी। अब क्या करूँ, यहाँ भी तो मैं अकेला हूँ ना। वैसे मैंने तुम्हें कुछ बताने के लिए फ़ोन किया था। निवी कहती है, जी चाचू बोलिए ना। अरविंद जी कहते हैं, बेटा वो मैंने तेरे लिए एक लड़का पसंद किया है, इंजीनियर है, दिल्ली में रहता है। उनकी बात सुनकर निवी परेशान हो जाती है और उसकी आंखों के सामने एक पल को वरदान का चेहरा घूम जाता है। निवी कहती है, पर चाचू अभी शादी बहुत जल्दी नहीं है। अरविंद जी कहते हैं, बेटा अभी शादी कहाँ करने को कह रहा हूँ, अभी तो बस मैंने उसे पसंद किया है, तुम भी देख लो, मिल लो, फिर देखेंगे कि शादी करनी है या नहीं। निवी आंखें बंद करके कहती है, चाचू मैं किसी से प्यार करती हूँ। ये बोलकर वो चुप हो जाती है। कुछ देर तो दूसरी साइड कोई आवाज़ नहीं आती। फिर उसके चाचा जी कहते हैं, कौन है वो? निवी कहती है, वो चाचू वो आर्मी फोर्स में कैप्टन है, वरदान प्रताप सिंह नाम है उनका।
अरविंद जी कहते हैं, हम्म, कोई परेशानी नहीं है बेटा, पर क्या वो भी तुमसे प्यार करता है? ये सुनकर निवी कहती है, नहीं चाचू, अभी तक तो नहीं। अरविंद जी कहते हैं, बेटा प्यार ज़बरदस्ती से नहीं पाया जा सकता, उस पर किसी का जोर नहीं है। क्या पता उसके दिल में कोई और हो, बिना जाने तुम कैसे किसी को झूठी उम्मीद में जी सकती हो। निवी कहती है, उनके दिल में कोई और नहीं है चाचू, प्यार को पाना बेहद मुश्किल होता है, पर नामुमकिन तो नहीं है ना। और देखना एक दिन उन्हें भी मुझसे प्यार ज़रूर होगा और बेहद होगा। अरविंद जी कहते हैं, बेटा उम्मीद है कि तुम्हारा विश्वास जीती, अब मैं रखता हूँ, ध्यान रखना अपना। नीवी भी उन्हें बाय बोलकर फ़ोन रखते हुए कहती है, इनकी कोई गर्लफ्रेंड या वाइफ नहीं है, ये तो पहले दिन ही उनके दोस्त से पता कर लिया था। अब तो मुझे फौजी साहब की फौजी साहब का ही बनना है, चाहे कुछ भी हो। फिर वो पढ़ाई करने लगती है। इसी तरह दिन निकल जाता है। अगले दिन रोज़ की तरह निवी कैंट एरिया के बाहर खड़ी थी, पर आज वहाँ कोई भी नहीं दिख रहा था। आज दिशा भी उसके साथ नहीं थी, वो अकेली ही आ गई थी। बाहर एक जवान खड़ा था जो शायद सिक्योरिटी चेक कर रहा था। वो जाकर उनके पास उनसे पूछने का सोचती है और धीरे धीरे उनके पास बढ़कर कहती है, हेलो। वो जवान कहता है, जी कहिए, किन से मिलना है आपको? निवी कहती है, मुझे वरदान प्रताप जी से मिलना है। वो जवान कहता है, सॉरी, अभी वो नहीं मिल सकते हैं क्योंकि वो एक सेमिनार में हैं, दो से तीन घंटे लगेंगे उन्हें। ये सुनकर निवी का चेहरा उतर जाता है। वो बस गर्दन हिला के वहाँ से जाने लगती है। उसकी नज़र एक बोर्ड पर जाती है जहाँ लिखा था, स्ट्रेंजर्स नॉट अलाउड। वो कहती हैं, आज तो कैप्टन का चेहरा देखने को ही नहीं मिला, क्या करूं? तभी उसकी नज़र सामने खिड़की पे जाती है। वो पीछे मुड़ कर देखती है कि वहाँ वो जवान तो व्यस्त था। वो धीरे धीरे जाकर उस खिड़की पर चढ़कर एरिया के अंदर जाने लगती है। वो बहुत पतली थी, इसीलिए वो आसानी से अंदर चली गई। वो धीरे धीरे सब जगह देखते हुए जा रही थी, क्योंकि अधिकतर लोग सेमिनार में थे, इसीलिए किसी की नज़र निवी पर नहीं गई। निवी कहती है, ओहो, ये कैप्टन साहब कहाँ हैं, एक बार इन्हें देख लूँ तो दिल को सुकून मिल जाएगा। तभी उसकी नज़र एक कमरे में जाती है जहाँ लिखा था सेमिनार हॉल। वो कहती है, लगता है यहीं पर हैं वो। और वो उस रूम की साइड जाकर देखने लगती है। वहाँ की वहाँ के गेट लॉक थे और दरवाजे पर दो गार्ड्स खड़े थे। वो कहती है, यार कैसे देखूं उन्हें। फिर वो आसपास नज़र घुमाती है तो उसकी एक ऊंची सी विंडो पे पड़ती है।
जो कि पीछे की साइड थी। वो कहती है, रास्ता तो मिल गया है। फिर वो धीरे धीरे वहाँ पर एक पाइप के सहारे चढ़ने लगती है, क्योंकि वो एक पिलर की तरह का पाइप था। निबी अपना बैग और सैंडल वहीं उतार कर धीरे धीरे उस पर चढ़ने लगती है। बहुत बार तो चढ़ नहीं पाती, पर आखिरी में वो वहाँ चढ़ ही जाती हैं। वो कहती हैं, thank God. फिर वो विंडो के अंदर देखने लगती है। पहले तो उसे वरदान नहीं दिखता, पर फिर उसे सेकंड रो के लास्ट में वरदान दिखाई देता है, जो ध्यान से सेमिनार सुन रहा था। वो कहती है, हाय मेरे कैप्टन को नज़र ना लगी। तभी उसका पैर एकदम से सरक जाता है और वो नीचे गिरने लगती है। वो चिल्लाती है, कैप्टन! और उसका पैर पूरी तरह फिसल जाता है। निबी ज़ोर से चिल्लाती है, कैप्टन! और इसी के साथ उसका पैर फिसल जाता है। वहीं सेमिनार रूम के बाहर भी गार्ड्स को भी उसकी आवाज़ सुनाई देती है, तो वो जल्दी से उस तरफ भागता है। वो देखते हैं कि निवेदिता नीचे अपना पैर पकड़े बैठी थी। वो जल्दी से उस पर गन पॉइंट करते हुए कहते हैं, कौन हो तुम और यहाँ कैसे आई? निवी मन में कहती है, ओहो हो गया सियापा, प्यार में क्या क्या करना पड़ता है। फिर वो कहती है, वो मैं किसी से मिलने आई थी, उन्हें ही ढूंढ रही थी। वो गार्ड्स कहते हैं, किससे मिलना है तुम्हें और इस तरह चोरी छुपे कौन ढूंढता है, हमसे पूछा भी नहीं। निबी कहती है, वो कैप्टन से। फिर वो सर पर हाथ रख कर कहती है, मेरा मतलब है वरदान प्रताप सिंह से। वो गार्ड्स दूसरे गार्ड को कहता है, एक काम करो, अंदर सर को इन्फॉर्म करो कि कोई उनसे मिलना चाहता है। अगर वो कहते हैं कि इन्हें जानते हैं तो फिर ये लड़की बच जाएगी, अगर नहीं तो इस लड़की पर सख्त कार्रवाई होगी। वो गार्ड अंदर जाकर सल्यूट करते हुए कहता है, सर वो वरदान सर से कोई मिलने आया है। वरदान हैरान होकर कहता है, कौन मिलने आया है? वो हैरान इसलिए था क्योंकि कोई खास तो नहीं था उसका उसकी ज़िंदगी में। उसके पास आकर उसका हाल चाल ले या उसकी चिंता करे। वो गार्ड कहता है, सर कोई लड़की है। वरदान कहता है, लड़की? फिर उसे निवी का ध्यान आता है तो वो कहता है, कहीं कहीं वही तो नहीं। तब तक उसके कमांडर कहते हैं, captain Vardhan you can go. Vardhan कहता है, यस सर। वो जब जाकर बाहर देखता है तो उसकी नज़र निवी पे जाती है, जो अपना पैर पकड़े बैठी थी। जैसे ही उसकी नज़र वरदान पे जाती है, उसके चेहरे पे मुस्कान आ जाती है। वो कहती है, चलो मेरी मेहनत सफल हुई। वरदान थोड़ा गुस्से से कहता है, यहाँ क्या कर रही हैं आप और आपकी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? बाहर बोर्ड नहीं देखा आपने कि आउटसाइडर अलाउड नहीं है, ये आर्मी एरिया है। इस तरह यहाँ के रूल तोड़ने की वजह से आपको सज़ा भी मिल सकती है। निवी थोड़ा शरारत के साथ कहती है, वैसे आप गुस्से में और भी हैंडसम लगते हैं, अगर हिम्मत की बात है तो वो तो मुझ में बचपन से ही है और मैं कोई आउटसाइडर नहीं हूँ, आप मुझे जानते तो हैं और मेरी भी इसमें कोई गलती नहीं है। आपने मुझे अपनी आदत लगवा दी है, आपको देखे बिना दिन शुरू भी नहीं होता है। एक काम करिए, सज़ा के तौर पर आप मुझे यहीं रहने दीजिए, इसी बहाने आपको देखने का मौका भी मिल जाएगा। हाँ ये ठीक है, आप मुझसे यहीं आप मुझे यहीं रख लीजिए। ये सब सुन वरदान को बहुत गुस्सा आता है। वो थोड़ा तेज़ आवाज़ में कहता है, शट अप, पागल हो तुम, तुम्हें यहाँ सब मजाक लग रहा है। ये कोई पिकनिक स्टॉप नहीं है जो आप सैर सपाटा करने आई हो। तुम्हें किस भाषा में समझाऊं कि मैं तुमसे कोई प्यार नहीं करता हूँ। कॉलेज गर्ल हो तुम, अपनी पढ़ाई में ध्यान देने की बजाय तुम ये सब में पड़ गई हो। इस तरह की हरकतें करके क्यों मुझे शर्मिंदा करती रहती हो। तभी वहाँ कमांडर सर आते हैं और निवी को कहते हैं, यंग गर्ल, तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए था। फिर वो उसकी उठने में मदद करते हैं, पर तभी निवी की चीख निकल जाती है क्योंकि उसे पैर में बहुत चोट आई थी, उसका पैर सूज गया था। वो कहते हैं, तुम मेरी बेटी की उम्र की हो, इसीलिए तुम्हें समझा रहा हूँ, अपने कैरियर पर ध्यान दो, इन सब के लिए पूरी ज़िंदगी पड़ी है और आज तुमने इतना बड़ा रिस्क लिया, अगर तुम्हें ज़्यादा चोट लग जाती तो यहाँ आने वाले हर इंसान की जिम्मेदारी होती है हम पर। निभी कहती है, थैंक यू सर, पर मेरी ज़िंदगी इनके प्यार में पड़ गई है और डोंट वरी, मैं अपने कैरियर पर अच्छे से ध्यान दे रही हूँ, आप बेशक मेरे रिकॉर्ड्स चेक कर सकते हैं। कमांडर कहते हैं, वरदान इसे मेडिकल रूम में लेकर जाओ। वरदान कहता है, पर सर, वो आगे कहता है, इससे पहले ही वो उसे रोकते हुए कहते हैं, गो वरदान, इसका पैर बहुत सूज गया है। वरदान उनकी बहुत इज्जत करते थे, इसीलिए उन्हें मना नहीं कर पाए। वो निवी का एक हाथ अपने कंधे पर रख कर उसे धीरे धीरे मेडिकल रूम की तरफ ले जाने लगते हैं। वहीं खड़े कमांडर सर कहते हैं, पत्थर से दिल लगा लिया है इसने, देखते हैं ये उसे पिघला पाएगी या वो इसे तोड़ देगा। वहीं निवी वरदान को देखते हुए चल रही थी। वो मन में कहती है, एक तू ही है दौलत मेरी, हासिल तू मेरा, तू ही कश्ती है और तू ही किनारा। वरदान उसे मेडिकल रूम में चेयर पे बिठा देता है और वहाँ बैठे डॉक्टर को कहता है, ट्रीट हर। वो डॉक्टर निवी को चेक कर रहे थे।
वो उसके पैर पर बैंडेज लगाते हुए कहते हैं, टेक रेस्ट, तुम्हारी सूजन थोड़ी कम हो जाएगी। निभी कहती है, थैंक यू सर. वो अपनी दवाई बैग में डालकर धीरे धीरे उठने लगती है। वहीं वरदान उसे खड़ा करते हुए कहता है, जाओ अब और आगे से ऐसी कोई हरकत मत करना। निवी धीरे धीरे उसके पास आकर कहती है, हरकतें तो होंगी और शरारतें भी होंगी, हंसी तो आपके चेहरे पर लाकर रहूँगी कैप्टन। फिर वो फूल उसके हाथ में देते हुए कहती है, ये रहा दो सौ इकतालीसवां फूल, अब कल मिलते हैं, बाय। और वो वहाँ से जाने लगती है। वहीं वरदान वो फूल अपने हाथों में ही क्रश कर देता है और कहता है, कितना ही दिल लगा लो, इसी फूल की तरह ही हाल हो जाएगा। और वो चला जाता है। निभी धीरे धीरे चलकर कैंट एरिया से बाहर आ रही थी। वो मन में सोचती है, यार ये इंसान इतना खड़ूस क्यों है? ठीक है सीरियस है काम को लेकर, ज़िंदगी को लेकर, पर इतना भी सीरियस नहीं होना चाहिए कि ज़िंदगी में खुशी ही ना बचे। जब तब किसी की हंसी की खनक नहीं गूंजेगी, ज़िंदगी खुशनुमा कैसे बनेगी? पर कोई ना, मैं आ गई हूँ ना इसकी ज़िंदगी में, देखना खुशियों से इनकी ज़िंदगी को ना महकाया तो मैं भी निभी नहीं। फिर वो स्कूटी को देख कर कहती है, अगर पता होता कि यहाँ आकर पैर तुड़वाना पड़ेगा तो दिशा को साथ ही ही ले आती, अब क्या करूँ। फिर वो ऑटो रिक्शा देखने लगती है। तभी वहाँ पर कमांडर सर अपनी जीप उसके सामने रोक कर कहते हैं, यंग गर्ल तुम अभी तक गई नहीं? निभी मुस्कुराकर कहती है, जा रही थी सर, पर ऑटो नहीं मिल रहा है और स्कूटी में अभी चला नहीं पाऊँगी। कमांडर सर कहते हैं, कम, मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ। निभी कहती है, नो सर थैंक यू, मैं चली जाऊँगी। कमांडर सर कहते हैं, आ जाओ बेटा, मुझे अपने फादर जैसा ही समझो। निभी गर्दन हिलाकर धीरे धीरे सीट पे बैठ जाती है। वो जीप स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। वो निभी को देख कर कहते हैं, एक बात कहूँ? निभी कहती है, जी बोलिए ना। कमांडर सर कहते हैं, तुम वरदान से कब से प्यार करती हो? निभी कहती है, जब उन्हें पहली बार देखा था शायद तब से ही, बस एहसास देर से हुआ मुझे। पहले लगा था कि इस उम्र का असर है और बस एक आकर्षण है, पर धीरे धीरे समझ आया कि ये प्यार ही है। एक डोर सी बंध गई है उनसे जो हर वक्त उनकी तरफ मुझे खींचती है। कमांडर सर कहते हैं, वरदान तो तुमसे प्यार नहीं करता, वो तो प्यार करना दूर तुमसे अच्छे से बात भी नहीं करता है। निवी कहती है, आपको कभी प्यार हुआ है? वो मुस्कुरा कर कहते हैं, हम्म हुआ है ना, मेरी तो लव मैरिज ही है।
कॉलेज टाइम में मैं उनसे मिला था, वो भी मुझे लाइक करती थी। फिर धीरे धीरे हमने एक साथ वक्त बिताना शुरू किया, फिर हमें प्यार हुआ और उसके बाद हमने कुछ सालों में शादी कर ली। निवी कहती है, सर प्यार कभी जगह या इंसान देख कर नहीं होता है, ये तो जिससे होना होता है अपने आप ही हो जाता है। हमें प्यार ढूंढने की ज़रूरत नहीं होती, वो हमारा एक मंजिल की तरह इजहार एक मंजिल की तरह इंतज़ार कर ही रहा होता है। अब मंजिल पर जाना है तो रास्ते को पार तो करना होगा ना, बस फ़र्क ये होता है किसी के रास्ते आसान होते हैं तो किसी के मुश्किल। मेरे प्यार का रास्ता कठिन ज़रूर है, पर मैं उस रास्ते को पार करे बिना ही हार नहीं मान लूँगी, ये तो हो ही नहीं सकता। मैं अपने प्यार की मंजिल तक ज़रूर पा लूँगी और देखिएगा एक दिन वरदान जी को भी मुझसे प्यार हो जाएगा, और अगर नहीं भी हुआ तो भी उनका मरते दम तक इंतज़ार करूँगी। कमांडर सर उसकी बात सुनकर उसके सर पर हाथ रखकर कहते हैं, God bless you young girl, तुम्हें तुम्हारा प्यार ज़रूर मिलेगा। फिर वो मन में कहते हैं, मैं प्रार्थना करूँगा जो तुमने कहा वो सच हो, क्योंकि वरदान का दिल आग की तरह है और तुम्हारा बिल्कुल शीतल जल की तरह। फिर वो कहते हैं, यंग गर्ल तुम्हारा हॉस्टल आ गया है, टेक रेस्ट, अपना ध्यान रखना। निधि कहती है, थैंक यू सर. फिर वो चली जाती है। वहीं वरदान कैंट एरिया में एक कमरे की खिड़की के पास खड़ा था। उसके मन में अभी भी निवी की बातें चल रही थी। वो एक हाथ दीवार पे मारते हुए कहता है, पागल है बिल्कुल, दिमाग नाम की चीज़ नहीं है, प्यार प्यार लगा रखा है। लड़कियां होती ही ऐसी हैं, पहले प्यार का दिखावा करती हैं, फिर लगता है ना कि सामने वाले ने इनसे दिल लगा लिया है तो बस फिर उन्हें छोड़ देती हैं तड़पने के लिए। नहीं, मैं वैसी गलती नहीं करूँगा, इश्क की मेरी ज़िंदगी में कोई जगह नहीं है। मेरा प्यार मेरा सब कुछ ये देश है। लक्ष्य जो दरवाजे पे खड़ा उसकी बातें सुन रहा था, वो कहता है, मेरा दिल कहता है उस लड़की के प्यार में वो ताकत है जो इसके अकेलेपन को दूर कर इसकी ज़िंदगी में खुशियाँ ला सकती हैं। ऐसा ज़रूर होगा वरदान, ज़रूर होगा। फिर वो अंदर आकर उसे सैल्यूट करके कहता है, जय हिंद सर। वरदान मुड़ कर कहता है, जय हिंद, कोई खबर मिली? लक्ष्य अपनी फाइल टेबल पर रख कर कहता है, सर लश्कर में वो आतंकवादी छुपे हैं, हमारी खबरियों ने पक्की खबर दी है, उनकी तरफ से पहला हमला हो चुका है, हमें जल्द से जल्द इस मिशन के लिए आगे बढ़ना होगा। वरदान कहता है, हम्म।
मैं सोच रहा हूँ कि हम डेट को थोड़ा पीछे ले लेते हैं, उन्हें इतनी खबर तो होगी ही कि हम उन पर हमला करने वाले हैं, क्यों ना हम पंद्रह की जगह चौदह को ये प्लान एग्जीक्यूट करें। लक्ष्य कहता है, जी सर, आज सात तारीख है, हम ये कर सकते हैं। वरदान कहता है, तो ठीक है, कल से हम टीम बनाना शुरू करते हैं और मैं सर से बार सर से बात कर लेता हूँ। फिर वो अपना फ़ोन लेकर बाहर चला जाता है। वहीं निवी बैठी अपने रूम में अपने हाथ को देख कर कहती है, इतनी चोट खाने के बाद एक फ़ायदा तो हुआ, आपका टच तो मिला। फिर वो ऊपर सर करके कहती है, कैप्टन I love you. उफ, जान ही ले लेगा ये बंदा मेरी, उसके तो गुस्से पर ही प्यार आता है। चल अब पढ़ाई कर लेती हूँ, वरना इस बार कहीं फेल ना हो जाऊँ। इसके बाद वो अपनी बुक लेकर पढ़ाई करने बैठ जाती है। दोस्तों, इस कहानी के इस चैप्टर का एंड यहीं पे कहती हूँ। इसका अगला भाग आप लोगों को इसी कहानी के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगह पिन कर दूँगी। प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर चेक कर लीजिए कहानी का दूसरा भाग सुनने के लिए। चलिए फिर मिलती हूँ इसके थर्ड चैप्टर के साथ। कहानी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, कहानी को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा।